दोस्तों खेत में बोई हुए सभी बीज अंकूरित नहीं होते परन्तु जीवन में किये गए सतकर्म का एक भी बीज वेहरत नहीं जाता और संबंद और जल एक समान होते हैं ना कोई रंग ना कोई रूप फिर भी जीवन के लिए सबसे जरूरी और गुस्ता एक ऐसा हतिहार है जो आपका होते हुए भी आप पर वार करता है और कितना अजीब है ये फलसफा जिन्दगी का कि दूरिया सिखाती हैं नजदीकिया क्या होती है और गमंड के अंदर सबसे बुरी बात ये होती है कि वो आपको कभी मैसूस नहीं होने देगा कि आप गलत हो और क्रोध और आंधी दोनों एक जैसे हैं शांत होने के बाद ही पता चलता है कि नुकसान कितना हुआ है और समय और शब्दों का उपियोग संभल कर करना चाहिए क्यूंकि ना तो ये दुबारा आते हैं और ना दूसरा मोका देते हैं और जो अपने मन की तकलीफों को बयान नहीं कर पाता क्रोध उसे ही सबसे जादा आता है और कामियाबी के सफर में धूप बड़ी काम आई च्छाओ मिली होती तो सो गए होते और जिंदगी के हर मोड से गुजरना चाहिए क्या पता किस मोड बे मनजिल आपका इंतजार कर रही हो और माना की औरों के मुकाबले कुछ जादा नहीं पाया मैंने पर खुश हूँ कि खुद गिरता और संभलता रहा मगर किसी को गिराया नहीं मैंने और दोस्तों उम्र का मोड चाहे कोई भी हो बस धड़कनों में नशा जिंदगी जीने का होना चाहिए और पानी दरिया में हो या आँखों में गहराई और राज दोनों में होते हैं और इंसान को थोड़ा मस्ती खोर होना चाहिए सीरियस लोग तो होस्पिटल में बहुत मिल जाएंगे जिसकी मस्ती जिंदा है उसकी हस्ती जिंदा है वरना यू समझ लीजिए कि वो जबरदस्ती जिंदा है और दोस्तों लोगों ने कुछ दिया तो सुनाया भी बहुत कुछ एक खुदा का ही दर ऐसा है जहां कभी ताना नहीं मिला और जब महनत करने के बाद भी सपने पूरे नहीं होते तो रास्ते बदली है सिद्धान्द नहीं क्योंकि पेड़ भी हमेशा पत्ते बदलता है जड़ नहीं और समय के साथ बदलने का हुनर तो हर कोई रखता है मजा तो तब आए जब वक्त बदल जाए और इनसान ना बदले और अगर कोई मनुश्य आपको केवल जरूरत पढ़ने पर ही याद करता है तो उस बात का पुरा मत मानो क्यूंकि जब अंधेरा हो जाता है तब ही दिये की याद आती है और गलत तरीके अपना कर सफल होने से कही बैतर है कि सही तरीके के साथ काम करके असफल हो जाना और खुशियों का कोई रास्ता नहीं होता खुश रहना ही एक रास्ता होता है और दोस्तो खुबसूरत लोग हमेशा अच्छे नहीं होते पर अच्छे लोग हमेशा खुबसूरत होते हैं और अंत में बस इतना कहना चाहता हूँ कि जीवन में सबसे बड़ा मोल समय का होता है और सबसे जादा लोग इसे ही गवाते हैं तो दोस्टो मुझे अमीद है कि आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंड में ज़रूर बताना और इस वीडियो को एक लाइक करना मत बूलना तो मैं मिलूंगा आप सबसे अगली वीडियो में तब तक के लिए मोटीवेशनल मंत्रा साइनिंग ओफ